अवधारणा गंगा के उत्तर में महान राज्य कोसल था, जिसे सरयू नदी ने उपजाऊ बनाया था। इसकी राजधानी अयोध्या थी, जिसे सौर वंश के प्रसिद्ध शासक मनु ने बनवाया था। वाल्मीकि के राजधानी कोसल के वर्णन से स्पष्ट है कि प्राचीन अयोध्या हमारे आधुनिक नगरों से कमतर नहीं थी। प्राचीन भारत में भी नगर सभ्यता उच्च स्तर पर पहुंच चुकी थी। राजा दशरथ ने अयोध्या की राजधानी से राज्य पर शासन किया। उसने देवताओं की ओर से युद्ध किया था और उसकी कीर्ति तीनों लोकों में फैल गई थी। वो इंद्र और कुबेर के बराबर था। कोसल के लोग खुश, संतुष्ट और सदाचारी थे। एक शक्तिशाली सेना द्वारा भूमि की रक्षा की गई थी और कोई भी शत्रु कहीं भी निकट नहीं आ सकता था। इसमें उनके चारों ओर खंदकों के साथ साथ कई रक्षात्मक किले भी शामिल थे। प्रतिष्ठा और अपने नाम के अनुरूप अयोध्या ने सभी शत्रुओं को ललकारा। अयोध्या का अर्थ है वो जिसे युद्ध से वश में न किया जा सके। दशरथ के पास आठ बुद्धिमान मंत्री थे, जो उन्हें सलाह देने और उनकी हत्या करने के लिए हमेशा तैयार रहते थे। आदेश वशिष्ठ और वामदेव जैसे महान संतों और अन्य ब्राह्मणों ने धर्म की शिक्षा दी और अनुष्ठान और बलिदान किए। कर हल्के थे और अपराध की सजा सही थी और गलत करने वाले की क्षमता के अनुसार दी जाती थी। सर्वश्रेष्ठ सलाहकारों और राजनेताओं से घिरे राजा का तेज उगते सूरज के रूप में चमकता था। कई साल आसानी से लुढ़क गए। इस सारी समृद्धि के बीच दशरथ को एक पछतावा हुआ। उसका कोई पुत्र नहीं था। एक दिन गर्मियों की शुरुआत में उन्होंने संतान के लिए घोड़े की बलि देने का विचार किया। उन्होंने अपने धार्मिक आकाओं से परामर्श किया और उनकी सलाह पर ऋषि ऋष्यशृंग को यज्ञ करने के लिए मिला। यज्ञ एक भव्य आयोजन था और आमंत्रित लोगों में उस समय के कई राजा शामिल थे। यज्ञ करना कोई आसान बात नहीं थी। बलि मंच के स्थान और निर्माण को निर्धारित नियमों के अनुसार कड़ाई से विस्तार से देखा जाना था। ऐसे विशेषज्ञ थे जिनका मार्गदर्शन चीजों को व्यवस्थित करने में मांगा गया था। इसका मतलब था एक नए शिविर का निर्माण, जो हजारों लोगों को समायोजित करने में सक्षम था और आमंत्रित लोगों के लिए आतिथ्य और मनोरंजन प्रदान करने में सक्षम था, जिसमें भूमि के राजकुमारों और ऋषि शामिल थे। संक्षेप में, उन दिनों यज्ञ हमारे वर्तमान राज्य प्रायोजित बड़े पैमाने के सम्मेलनों और प्रदर्शनियों की तरह थे। जब सभी व्यवस्थाएं पूरी हो गईं, तो शास्त्रों द्वारा निर्धारित समारोहों को सख्ती से चालू कर दिया गया। अयोध्या में यज्ञ के साथ ही स्वर्ग में देवताओं का सम्मेलन हुआ। देवताओं ने भगवान ब्रह्मा से शिकायत की कि राक्षसों के राजा रावण।
ब्रह्मा द्वारा उन्हें दिए गए वरदान से प्राप्त शक्ति के नशे में उन्हें अनकहा दुख दे रहे थे और कठिनाई। उन्होंने ब्रह्मा का प्रतिनिधित्व किया। रावण को वश में करना, जीतना या मारना हमारी क्षमता से परे है। आपके वरदान की सुरक्षा में वो दुष्ट और ढीठ हो गया है और सभी के साथ, यहाँ तक महिलाओं के साथ भी बुरा व्यवहार करता है। उसकी इच्छा इंद्र को पदच्युत करना है। आप ही हमारी एकमात्र शरण स्थली हैं और यह आप पर है कि आप एक ऐसा तरीका निकालें जिससे रावण का वध किया जा सके और उसकी निरंकुशता का अंत किया जा सके। ब्रह्मा जानते थे कि उन्होंने रावण को वरदान दिया था कि वह देवों, असुरों, गंधर्वों और ऐसे अन्य प्राणियों के खिलाफ अजेय और अजेय होना चाहिए। रावण ने अपने अहंकार में मानव जाति के खिलाफ सुरक्षा मांगने की परवाह नहीं की। जैसे ही ब्रह्मा ने इस घातक चूक का खुलासा किया, सभी देवता प्रसन्न हुए और विष्णु की ओर मुड़े। हरि को पूरी तरह से आत्मसमर्पण करते हुए देवताओं ने उनसे एक आदमी के रूप में जन्म लेने और रावण और उसके अत्याचारों को समाप्त करने की भीख मांगी। हरि ने सहमति व्यक्त की और देवताओं को आश्वासन दिया कि वह चार पुत्रों के रूप में पैदा होगा। राजा दशरथ का, जो उस समय संतान के लिए यज्ञ कर रहे थे। जैसे ही आग में घी डाला गया और आग की लपटें उससे मिलने के लिए उठीं। आग की लपटों में से एक राजसी आकृति दोपहर के सूरज की तरह तेज सोने का कटोरा लेकर आया। राजा दशरथ को उनके नाम से पुकारते हुए आकृति ने कहा, देव आपसे प्रसन्न हैं और आपकी प्रार्थना का उत्तर दे रहे हैं। यहाँ आपकी पत्नियों के लिए देवताओं द्वारा भेजा गया पायसम है। यदि आप इस दिव्य पेय को पीते हैं तो आपको पुत्रों का आशीर्वाद मिलेगा। असीम आनंद के साथ दशरथ ने कटोरा प्राप्त किया क्योंकि उन्हें एक बच्चा प्राप्त होगा और उन्होंने अपनी तीन पत्नियों कौशल्या, सुमित्रा और कैकेयी को पायसम वितरित किया। उसने कौशल्या से आधा पायसम पीने को कहा और जो बचा था उसका आधा सुमित्रा को दे दिया। उस समय जो लिफ्ट थी उसका आधा कैकेयी ने पिया था और जो बचा था वो सुमित्रा को दे दिया गया था। दशरथ की पत्नियां खुश थीं, जैसे एक भिखारी अचानक दफन खजाने पर आ गया। और नियत समय में वे सभी गर्भवती माताएं थीं।